भारत एकमात्र ऐसा देश है जहां हर धर्म और जाति के लोग रहते हैं और हर धर्म के अपने रीति रिवाज भी होते हैं और हर किसी के रीति रिवाज भी अलग अलग ही होते हैं। और भारत में तमाम तरह की धार्मिक परंपराएं हैं, जिनमें से एक परंपरा ऐसी है जिसे सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। तो चलिए एक ऐसी ही अनोखी परंपरा के बारे में आपको बताते हैं। देखिए ये खास रिपोर्ट।
भारत में कई धर्म के लोग रहते हैं और सबके रीति रिवाज भी अलग अलग होते हैं। यहाँ तमाम तरह की धार्मिक परंपराएं और रीति रिवाज देखने को मिलते हैं। इनमें से कुछ परंपराएं इतनी अजीबोगरीब होती हैं कि जिनके बारे में सुनकर आश्चर्य भी होता है। तो चलिए आज आपको ऐसी ही एक अनोखी परंपरा के बारे में बता देते हैं, जिसके बारे में सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। हिंदू धर्म में देवी देवताओं की पूजा को लेकर तरह तरह की परंपराएं निभाई जाती हैं। ऐसी ही एक परंपरा पश्चिम बंगाल के हुगली जिले के चंदन नगर में निभाई जाती है। ये परंपरा ऐसी है कि इसके बारे में सुनकर आपको यकीन नहीं होगा। और इस परंपरा के अनुसार पुरुष साड़ी पहनकर पूजा करते हैं। जी हाँ, महिला नहीं बल्कि पुरुष साड़ी पहनकर देवी माँ की पूजा करते हैं। सबसे ज्यादा हैरानी की बात तो ये है कि ये परंपरा साल दो साल से नहीं बल्कि पिछले 229 सालों से निभाई जा रही है। तो चलिए अब आपको बताते हैं इस अनोखी परंपरा के बारे में। दरअसल पश्चिम बंगाल के चंदन नगर में इस परंपरा के दौरान मां जगद्धात्री की पूजा की जाती है। इस दौरान घर की महिलाएं नहीं बल्कि पुरुष साड़ी पहनकर माता की पूजा अर्चना करते हैं। हर साल की तरह इस बार भी चंदन नगर का नजारा काफी अद्भुत था। इस बार भी पूजा के दौरान पुरुषों ने साड़ी पहनकर मां जगद्धात्री की सिंदूर और पान से आराधना की। बांग्ला संस्कृति में सदियों से ही मां जगद्धात्री की पूजा के दौरान अलग अलग नजारा देखने को मिलता है। इस दौरान पुरुष साड़ी पहनकर और सिर पर पल्लू डालकर मां जगद्धात्री की पूजा अर्चना करते हैं। हर साल ये बहुत ही मोहक दृश्य होता है। पूजा के दौरान इस शानदार नजारे को देखने के लिए मंडप परिसर के भीतर और बाहर सैकड़ों श्रद्धालु जमा रहते हैं। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि इस परंपरा की शुरुआत कब, कैसे और क्यों हुई थी। दरअसल पूजा कमेटी के संचालक बताते हैं कि आज से लगभग 250 साल पहले बंगाल के राजा कृष्णचंद्र दीवान दाताराम सूर की बेटी का घर चंदन नगर के गौरहाटी में था, जहां पर मां जगद्धात्री की आराधना होती थी। बाद में आर्थिक तंगी के कारण राजा की बेटी ने इस पूजा को तेतुलतल्ला जगद्धात्री पूजा के रूप में इलाके के लोगों को हस्तांतरित कर दी। उस समय राजा और जमींदार परिवारों में महिलाओं के लिए पर्दा प्रथा का प्रचलन था। किसी भी सामाजिक कार्य में हिस्सा लेने के लिए महिलाओं को इजाजत नहीं दी जाती थी। पश्चिम बंगाल की संस्कृति में ये परंपरा अंग्रेजों के शासन के समय से चली आ रही है। इस अनोखी पूजा के बारे में ये भी कहा जाता है कि करीब 229 साल पहले जब अंग्रेजों का शासन था, तब शाम ढलने के बाद अंग्रेजों के डर से महिलाएं घर से नहीं निकलती थी। उस दौरान घर के पुरुष साड़ी पहनकर मां जगद्धात्री की पूजा करते थे और इसके बाद तो ये एक परंपरा बनकर चल निकली और तभी से पुरुष साड़ी पहनकर देवी मां की पूजा अर्चना करते हैं। Special report, Aaryaa news.
फिलहाल बिहार की खबरों में इतना ही। आगे की खबरों के लिए आप जुड़े रहिए Aaryaa News के साथ।